तो कहानी की शुरुआत में हमें एक लड़का दिखाया जाता है जिसका नाम शॉन होता है, जो पुलिस से बचते हुए बाइक से भाग रहा था। तभी वो भागते हुए गलती से एक स्विमिंग पूल में गिर जाता है और पुलिस उसे पकड़ लेती है, जिसके बाद वहां शॉन के फादर आते हैं जिनका नाम हैंक होता है। पुलिस हैंक को बताते हैं कि शॉन चुपके से सैटेलाइट स्टेशन के अंदर घुसा था और जब हमने उसे रोकने की कोशिश करी तो वो भागने लगा। अब हैंक पहले नेवी में काम करता था, जिससे उसकी पुलिस में भी पहचान थी, इसलिए हैंक उसे छुड़ाकर घर ले आता है, जहां शॉन की मां उस पर गुस्सा करती है। हैंक भी उसे सैटेलाइट स्टेशन जाने का कारण पूछता है, मगर शॉन उनसे बदतमीजी से बात करता हुआ अपने कमरे में चला जाता है। शॉन हैंक को बिल्कुल पसंद नहीं करता था, क्योंकि हैंक उसके सगे पिता नहीं थे। हैंक उसका सौतेला बाप था, इसीलिए शॉन हैंक को अपना पिता नहीं मानता था। फिर शॉन अपने कमरे में जाकर अपने जेब से एक कागज निकालता है और उस पर लिखी हुई किसी लैंग्वेज को समझने की कोशिश करने लगता है। फिर हम सुबह का सीन देखते हैं, जहां शॉन को मिलने के लिए उसके कमरे में हैंक आता है और उससे बात करने लगता है ताकि उनका रिश्ता मजबूत हो सके। लेकिन शॉन बात करने में कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाता। वो अभी भी उसी लैंग्वेज को समझने की कोशिश कर रहा था। हैंक भी उस कागज पर लिखी भाषा को देखता है। उसे देखते ही हैंक कहता है कि इसे तो मॉर्स कोड में लिखा हुआ है। दरअसल हैंक नेवी में था, इसलिए उसे मॉर्स कोड के बारे में पता था। हैंक कहता है मैं इसे डिकोड कर सकता हूं, जिसके लिए शॉन भी मान जाता है। लेकिन उसके पहले हैंक उसे सैटेलाइट स्टेशन जाने का कारण पूछता है, जिस पर शॉन बताता है कि कुछ दिनों पहले मुझे कहीं से रेडियो सिग्नल आने लगे, जिसमें बार-बार ये शब्द आ रहे थे, लेकिन मेरा सिग्नल इतना पावरफुल नहीं था कि पूरा मैसेज रिसीव कर सकें, इसलिए मैं सिग्नल बढ़ाने के लिए सैटेलाइट स्टेशन गया था। जिसके बाद हैंक उस मॉर्स कोड को डिकोड करने लगता है। उसमें लिखा था कि वो आइलैंड असल में मौजूद है, जिसे सुनकर शॉन बहुत खुश हो जाता है, जैसे कि वो इसी चीज के इंतजार में था। फिर हैंक आगे पढ़ने लगता है, जहां तीन अलग-अलग किताबों के बारे में लिखा गया था। शॉन के पास वो तीनों बुक्स थी। ये लोग जब उन किताबों को खोलते हैं तो उन्हें तीनों बुक्स में अलग-अलग नक्शे दिखते हैं, जिसे देखकर इन्हें कुछ समझ नहीं आता। लेकिन तभी हैंक उन तीनों नक्शों को आपस में जोड़ता है तो उन्हें दिखता है एक आइलैंड। उस आइलैंड के कोऑर्डिनेट्स से इन्हें उस आइलैंड की लोकेशन भी मिल जाती है। वो mysterious island पलाव के स्पेसिफिक महासागर के बीचों बीच कहीं होता है। ये जानकर शॉन बहुत खुश हो जाता है और वहां जाने के लिए अपनी बैग भरने लगता है। लेकिन हैंक उसे मना करते हुए कहता है कि तुम वहां नहीं जा सकते, तुम एक बच्चे हो और तुम सात समुद्र पार जाकर उस सर फिरे से मिलना चाहते हो जो वहां बैठकर फालतू सिग्नल भेज रहा है। जिस पर शॉन कहता है कि वो इंसान कोई सिर फिरा नहीं, वो मेरे दादाजी हैं। उन्होंने अपनी ज़िंदगी उस रहस्यमयी आइलैंड को ढूँढने में लगा दी और वो पिछले दो साल से गायब है। उन्हें मेरी ज़रूरत होगी, इसलिए मुझे जाना पड़ेगा। हैंक उसे समझाने की कोशिश करता है, लेकिन शॉन कुछ भी नहीं सुनता। जिसके बाद हैंक उसकी माँ से इस बारे में बात करता है, जिस पर सेन की माँ कहती है कि उसके दादाजी एक गैर जिम्मेदार इंसान थे, वो कभी भी फैमिली के काम नहीं आए। लेकिन हैंक कहता है कि हमें उसे जाने देना चाहिए, क्योंकि शॉन तो पूरे दावे के साथ कह रहा था कि उसके दादाजी वहाँ है और इसी बीच में हम दोनों का रिश्ता भी अच्छा हो जाएगा। मैंने उसको कोड डिकोड करने में मदद करी, तब पहली बार हम दोनों ने एक साथ कुछ किया और वैसे भी वहाँ जाने के बाद ना कोई आइलैंड होगा और ना कोई दादाजी। इसके लिए शॉन की माँ भी मान जाती है। जिसके बाद हैंक शॉन के साथ अपनी भी टिकट निकालता है। फिर ये दोनों प्लाव पहुंचते हैं, जहां से इन्हें उस आइलैंड पर जाना था, लेकिन कोई भी नाव वाला वहां जाने के लिए नहीं मानता। सब लोग कहते हैं कि वहां कोई आइलैंड नहीं, सिर्फ तूफान है। ये लोग उन्हें एक हजार डॉलर का ऑफर भी देते हैं, लेकिन कोई भी जाने के लिए नहीं मानता। तभी पैसों की बात सुनकर गाबाटो नामक आदमी भागते हुए आता है और उस लोकेशन पर ले जाने के लिए मान जाता है, लेकिन उसके पास हेलीकॉप्टर था जो किसी कबाड़ से कम नहीं था। तभी वहां गाबाटो की बेटी आती है जिसका नाम कल्याणी था। वो कहती है कि वहां जाने में खतरा है, अगर वहां जाना है तो तीन हजार डॉलर देना पड़ेगा। अब इन दोनों के पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था, इसलिए ये लोग मान जाते हैं। जिसके बाद ये चारों लोग हेलीकॉप्टर में बैठकर उस आइलैंड की तलाश में आगे बढ़ने लगते हैं। लेकिन शॉन के बताए हुए जगह पर कोई आइलैंड नहीं था, वहां थे तो सिर्फ तूफानों के भवंडर। ये देखकर हैंक हेलीकॉप्टर को वापस घुमाने के लिए कहता है, लेकिन शॉन कहता है कि किताब के पहले चैप्टर के अनुसार हमें इस भवंडर के बीचों बीच जाना है, ये भवंडर ही हमें उस आइलैंड तक पहुंचाएगा। लेकिन हैंक उसकी बात नहीं मानता और गाबाटो को वहां से निकलने के लिए कहता है। पर अब देर हो गई थी, इनका हेलीकॉप्टर पूरी तरह से तूफान में फंस गया था, जिससे वो खटारा हेलीकॉप्टर टूटने लगता है और ये लोग वो उस भवंडर में जाकर क्रैश होते हैं। लेकिन जब ये लोग अपनी आंखें खोलते हैं तो देखते हैं कि सच में ये लोग किसी आइलैंड पर आ चुके थे, लेकिन वो दिखने में वैसा नहीं था जैसे बुक में बताया गया था। फिर ये लोग अपना बिखरा हुआ सामान उठाने लगते हैं। तभी सेन की नज़र वहां के एक गुफा पर जाती है जो कुछ अजीब लग रही थी। अब यहां से निकलने का कोई रास्ता समझकर ये चारों लोग उस गुफा में चले जाते हैं जिसकी दूसरी बाजू वही रहस्यमयी आइलैंड था, जिसे देखकर इन लोगों के होश उड़ जाते हैं, क्योंकि वो आइलैंड इनके सोच से कई ज्यादा खूबसूरत था। अब जाकर इन लोगों को शॉन की बातों पर विश्वास हुआ था। तभी उन्हें वहां उड़ती हुई तितलियां दिखती हैं जो आकार में बहुत बड़ी और खूबसूरत थी। उन्हें वहां एक हाथी भी दिखता है, लेकिन वो हाथी इतना छोटा था कि हैंक उसे आसानी से उठा लेता है।
शॉन कहता है कि इस बारे में बुक में भी लिखा गया है कि इस आइलैंड पर बड़े जानवर छोटे हैं और छोटे जानवर बहुत बड़े। तभी सेन को एक पहाड़ी की चोटी पर किसी तरह का धुआं दिखाई देता है। शॉन कहता है कि उसी पहाड़ी पर मेरे दादाजी होंगे, जिसके बाद ये सारे लोग उस पहाड़ी की ओर जाने लगते हैं, लेकिन जाते हुए रास्ते में इन्हें कुछ पत्थर मिलते हैं, जिसके ऊपर से चलते हुए ये लोग आगे बढ़ने लगते हैं। पर तभी अचानक हैंक के वजन से एक पत्थर टूट जाता है, लेकिन ये लोग जल्द ही समझ जाते हैं कि ये कोई पत्थर नहीं, किसी जानवर के अंडे हैं, जिस पर कल्याणी कहती है कि अगर अंडे इतने बड़े हैं तो अंडे देने वाली माँ कितनी बड़ी होगी। तभी इनकी नज़र वहां सो रही एक छिपकली पर जाती है जो बहुत विशाल और डरावनी थी। उसे देखकर ये सारे लोग डर जाते हैं, लेकिन हैंक इन्हें शांत रहकर आगे बढ़ने के लिए कहता है। पर तभी अचानक गाबाटो के नीचे का अंडा टूट जाता है और गाबाटो उस अंडे के अंदर गिरता है जिसके अंदर था छिपकली का बच्चा, और तभी वो अंडा पूरी तरह से टूट जाता है, जिसकी आवाज़ सुनकर वो छिपकली जग जाती है और इन लोगों पर हमला करती है। उसे देखकर ये चारों लोग तेजी से वहां से भागने लगते हैं। हैंक और शॉन तो अलग रास्ते भागकर बच जाते हैं, लेकिन वो छिपकली गाबाटो और कल्याणी का पीछा करने लगती है। पर कालानी को मुसीबत में देखकर शॉन भीगी बिल्ली से शेर बन जाता है और उन्हें बचाने के लिए आगे आता है। लेकिन ये बात उस छिपकली को पसंद नहीं आती और अब वो शॉन के पीछे पड़ जाती है, जहां शॉन मरते मरते बच जाता है। लेकिन एक जगह ऐसी आती है कि ये चारों लोग कहीं भाग ही नहीं पाते, जहां अब इनकी मौत निश्चित थी। पर तभी उस छिपकली के मुंह पर कई सारे लकड़ियां पड़ती है और ये काम सेन के दादाजी का ही था। उन्हें अपने सामने देखकर शॉन बहुत खुश होता है और जाकर उनसे गले लगता है। फिर वो दादाजी को अपने साथियों से मिलाता है, लेकिन दादाजी को हैंक पसंद नहीं आता। वो हैंक को अपना फैमिली मेंबर नहीं मानते, जिसके बाद दादाजी सब लोगों को लेकर अपने घर आते हैं। उनका घर देखकर ये लोग हैरान होते हैं। दादाजी ने घर में सब कुछ था। शॉन के पूछने पर दादाजी बताते हैं कि वो जिस नाव से आए थे उसी बर्बाद नाव से उन्होंने ने अपना घर बनाया। इन लोगों को वो रेडियो भी दिखता है जिसे दादाजी ने जुगाड़ लगाकर बनाया था, और इसी रेडियो से दादाजी ने सेन को सिग्नल भेजे थे, जिस पर कल्याणी कहती है कि हमें रेडियो से मदद बुलानी चाहिए। लेकिन दादाजी कहते हैं कि ये इतना आसान नहीं है, संपर्क करने वाली सैटेलाइट के सही जगह आने का इंतजार करना होगा और इसमें दो हफ्ते का वक्त लगेगा। लेकिन हैंक कहता है कि यहाँ हमें बहुत खतरा है, दो हफ्ते तक हम यहाँ कैसे रहेंगे? तब तक उस छिपकली के अंडे से बच्चे भी बाहर आ जाएंगे। शॉन, तुम्हारी माँ भी दो हफ्ते तक इंतजार कैसे करेंगी? जिस पर दादाजी हंसते हुए कहते हैं कि जब तक तुम वहां जाओगे तब तक उसने तीसरी शादी कर ली होगी। अब तुम लोग सो जाओ, कल सुबह मैं तुम्हें ऐसी चीज दिखाऊंगा जिसे देखकर तुम लोगों के होश उड़ जाएंगे।
शॉन भी हैंक को रिलैक्स होकर सोने के लिए कहता है। फिर हम सुबह का सीन देखते हैं, जहां दादाजी इन्हें लेकर एक ऐसी जगह जाते हैं जहां होता है एक बेहद खूबसूरत एंट्रांटिक्स शहर, जिसे देखकर ये सारे लोग हैरान होते हैं क्योंकि ये शहर बहुत पुराना था, जहां पुरानी सभ्यता इस शहर में रहा करती थी। लेकिन आगे जाकर ये शहर समुद्र में डूब गया था, जिस पर दादाजी कहते हैं कि ये आइलैंड तब डूबा था, लेकिन अब बाहर आ गया है क्योंकि ये आइलैंड 140 साल के चक्र में चलता है, जहां ये आइलैंड 70 साल पानी के नीचे रहता है और 70 साल पानी के ऊपर। तभी हैंक वहां पर जमे पानी को टेस्ट करता है और कहता है कि यहाँ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आने वाली है, ये आइलैंड जल्द ही डूब जाएगा। लेकिन दादाजी इसे मना करते हुए कहते हैं कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला, इस आइलैंड को डूबने में और चौदह साल बाकी है। जिस पर हैंक कहता है कि यह पानी समुद्र का खारा पानी है जो दरारों से होकर नीचे से ऊपर आया है। मैं नेवी में काम करता था, मुझे इसका अनुभव है। हैंक पानी के लेवल को देख के कहता है कि ये आइलैंड आने वाले दो दिनों में डूबने वाला है। तभी शॉन कहता है कि फिर तो नोटेलस सबमरीन ही हमें बचा सकती है। इस जुल बुक में लिखा है कि कैप्टन नीमो की 1970 में बनाई हुई नोटेलस सबमरीन आइलैंड पर छुपी हुई है, जिसे हमें ढूंढना होगा। जिसके बाद दादाजी इन्हें लेकर कैप्टन नीमो के समाधि पर आते हैं। दादाजी कहते हैं कि कैप्टन नीमो के साथ उनकी डायरी भी इसी समाधि में है, शायद उस बुक में उस नोटलस के बारे में कोई जानकारी होगी। दादाजी कहते हैं कि मैंने इसके अंदर जाने की कोशिश भी करी थी, लेकिन ये जगह बहुत छोटी है, इसके अंदर जा पाना बहुत मुश्किल है। जिस पर कल्याणी कहती है कि मैं जाऊंगी अंदर, क्योंकि वो पतली भी थी, जिससे वो आसानी से जा सकती थी। जिसके बाद ये लोग उसे रस्सी से बांधकर अंदर भेजते हैं। अंदर जाकर कल्याणी को कैप्टन नीमो का कंकाल दिखता है, जिसके हाथ में वो डायरी थी। कल्याणी तुरंत उस बुक को लेती है, लेकिन तभी वहां की जमीन हिलने लगती है और वहां पर पत्थर गिरने लगते हैं। ये देखकर कल्याणी तुरंत वहां से निकलती है। ये लोग भी रस्सी खींचकर उसे बाहर निकालते हैं। अब बाहर आने पर ये लोग कैप्टन नीमो की वो बुक खोलते हैं जिसे कैप्टन नीमो ने हिंदी में लिखी थी, लेकिन दादाजी को हिंदी आती थी, इसलिए वो उस बुक को पढ़ने लगते हैं। उस बुक में लिखा था कि नोटलस सबमरीन आइलैंड के दूसरे तरफ किसी ज्वालामुखी के गुफा में है। दादाजी को वो जगह पता थी। वो कहते हैं कि वहां जाने के दो रास्ते हैं। आइलैंड के किनारे से होकर तुम वहां जा सकते हो, लेकिन उसमें बहुत दिन लगेंगे, और अगर जल्दी पहुंचना है तो आइलैंड के बीच से होकर तुम्हें जाना पड़ेगा। हैंक कहता है कि हमारे पास वक्त नहीं है, हमें आइलैंड के बीच से ही जाना पड़ेगा। जिस पर दादाजी इन्हें आगाह करते हुए कहते हैं कि ये आइलैंड बहुत खतरनाक है, घने जंगल और नूखले पहाड़ के सिवा यहाँ बड़े बड़े जानवर भी हैं, इसलिए हमें संभालते हुए आगे बढ़ना पड़ेगा।
जिसके बाद ये सारे लोग नोटेलस ढूँढने निकल पड़ते हैं, जहाँ रास्ते में इन्हें कई सारे खूबसूरत नज़ारे दिखते हैं और साथ ही बड़ी बड़ी चींटियाँ भी जिन्हें पार करते हुए ये लोग आगे बढ़ रहे थे। आगे जाकर नदी पार करते हुए इन्हें एक पहाड़ दिखता है, जिसे देखकर ये सारे लोग हैरान हो जाते हैं, क्योंकि वो पहाड़ सोने का था। शॉन और गाबाटो उस पहाड़ पर जाने के लिए जिद करते हैं, लेकिन हैंक उन्हें मना करते हुए कहता है कि हमारे पास इतना वक्त नहीं है, हमें आगे बढ़ना होगा। इसलिए ये लोग वापस आगे बढ़ने लगते हैं, लेकिन काफी आगे आने पर इनके सामने एक पहाड़ आता है, जिसे देखकर हैंक दादाजी से कहता है कि आपको कोई रास्ता भी पता है, हम इस पहाड़ी को पार कैसे करेंगे? तभी दादाजी झाड़ियों में घुस जाते हैं और एक बड़ी मधुमक्खी के ऊपर सवार होकर बाहर आते हैं। दादाजी कहते हैं कि हम मधुमक्खी की सवारी करके पहाड़ी को पार कर सकते हैं, लेकिन हैंक उन्हें नीचे उतरने के लिए कहता है क्योंकि इसमें खतरा था। लेकिन दादाजी उस मधुमक्खी को लेकर निकल जाते हैं। उनके पीछे शॉन और कल्याणी भी मधुमक्खी लेकर निकल पड़ते हैं, जिसके बाद हैंक भी गाबाटो के साथ निकल जाता है। अब ये सारे लोग ऊपर से आइलैंड का नज़ारा देखते हुए आगे बढ़ रहे थे, तभी गाबाटो के ऊपर कोई चिड़िया पॉटी कर देती है। ये देखकर सारे लोग हंसने लगते हैं, पर तभी इनकी नज़र उस चिड़िया पर जाती है जो इन्हीं मधुमक्खी को खाने आ रही थी। उसे देखकर ये सारे लोग जंगल में अलग-अलग रास्ते भागने लगते हैं। उस चिड़िया को देखकर और दो चिड़िया भी वहां आ जाती है और तीनों मधुमक्खियों के पीछे लग जाती है। तभी हैंक को एक आइडिया आती है। वो दादाजी को तेजी से सामने से आने को कहता है। दादाजी भी फुल जोश में थे। उन दोनों के पीछे चिड़िया लगी थी। दादाजी तेजी से हैंक की तरफ आने लगते हैं और बिल्कुल पास आते ही दोनों साइड हो जाते हैं, जिससे उन दोनों के पीछे आ रही चिड़िया एक दूसरे से टकराकर वहीं पर गिर जाती है और ये दोनों बच जाते हैं। लेकिन वही शॉन और कल्याणी के पीछे अभी भी एक चिड़िया पड़ी थी, जिसे बचते हुए ये लोग तेजी से भाग रहे थे। लेकिन एक जगह आकर वो चिड़िया इन पर हमला करती है, जिसे सेन तो संभाल लेता है, लेकिन कल्याणी फिसलकर मधुमक्खी से नीचे गिरने लगती है। पर उसके नीचे गिरने से पहले ही शॉन हीरो की तरह एंट्री लेकर कल्याणी को बचा लेता है। लेकिन वो चिड़िया अभी भी उसके पीछे पड़ी थी, इसलिए सेन कल्याणी को नीचे उतार कर खुद अकेला ही भागने लगता है। शॉन कुछ भी करके उस चिड़िया को मजा चखाना चाहता था, तभी उसे वहां मकड़ी का जाला दिखता है। शॉन तेजी से जाकर उस जाल के बीच से निकल जाता है, लेकिन वो चिड़िया उसी जाल में फंस जाती है और शॉन को छुटकारा मिलता है। लेकिन शॉन चिड़िया को देखने के चक्कर में टकराकर नीचे गिर जाता है, जिससे उसके पैर की हड्डी डिसलोकेट हो जाती है।
लेकिन तभी दादाजी कहते हैं कि यहाँ रात होने वाली है और रात को ये आइलैंड और ज़्यादा खतरनाक हो जाता है, इसलिए हमें पहले किसी सेफ जगह जाना होगा। जिसके बाद हैंक शॉन को उठाकर सेफ जगह लेकर आता है, जहां दादाजी और हैंक मिलकर उसके पैर की हड्डी ठीक करते हैं और फिर हैंक शॉन को अच्छा फील कराने के लिए गाना गाता है, जिसे सुनकर दादाजी हैंक से इंप्रेस हो जाते हैं। हैंक कहता है कि ये गाना मेरे डैड ने मुझे बचपन में सिखाया था, जिस पर दादाजी कहते हैं कि यहाँ से निकलने के बाद मैं उनसे ज़रूर मिलूंगा। लेकिन हैंक कहता है कि यह मुमकिन नहीं है। मैं आठ साल का था तभी मेरे डैड मुझे छोड़ के चले गए थे। मैं उनके आने का इंतज़ार करता रहा, लेकिन वो कभी वापस नहीं आए और मैं अकेला पड़ गया, जिसे सुनकर दादाजी को हैंक के लिए बुरा लगता है। वहीं दूसरी तरफ हम गाबाटो और कल्याणी को देखते हैं जो पानी लेने के लिए दूसरी तरफ आए थे, जहां गाबाटो कल्याणी से कहता है कि सेन अच्छा बच्चा है, क्या तुम्हें वो पसंद है? जिस पर कल्याणी कहती है कि हम दोनों की लाइफ अलग अलग है, वो यहाँ से निकलकर अमेरिका में किसी बड़े कॉलेज जाएगा और हम अपनी छोटी जिंदगी में। गाबाटो कहता है कि तुम भी अमेरिका जाकर पढ़ना चाहती हो तो मैं भी तुम्हें वहां भेजूंगा, ये मेरा वादा है। लेकिन कल्याणी इस बात को जानती है कि उसके पिता की फाइनेंशियल हालत कुछ ठीक नहीं है, इसलिए उसे पता था कि वो पढ़ने के लिए अमेरिका नहीं जा पाएगी। जिसके बाद सारे लोग सो जाते हैं, लेकिन सुबह सबकी आंखें खुलते ही ये लोग देखते हैं कि पानी इनके बहुत पास आ चुका है। हैंक कहता है कि आइलैंड वक्त से पहले ही डूब रहा है, हमारे पास अब कुछ घंटे ही बचे हैं, हमें जल्दी से नोटेल्स तक पहुंचना होगा। तभी कल्याणी नोटिस करती है कि उसके पिता का बाटो गायब है, जिस पर दादाजी कहते हैं कि वो कहीं पास में ही गया होगा, आ जाएगा। लेकिन तभी कल्याणी को उसके पिता की रात वाली बात याद आती है, जहां उसके पिता ने उसे अमेरिका भेजने का वादा किया था। कल्याणी समझ जाती है कि उसके पिता जरूर उस सोने की पहाड़ी पर गए होंगे। कल्याणी कहती है कि तुम लोग आगे बढ़ो, मैं अपने पिता को ढूंढकर उनके साथ आती हूं। लेकिन शॉन कल्याणी को अकेला जाने से मना करता है और खुद उसके साथ आने लगता है। पर हैंक शॉन को रोकते हुए कहता है कि तुम्हारे पैर में चोट लगी है, तुम इतने दूर जाने के हालत में नहीं हो। लेकिन शॉन जिद करने लगता है, जिस पर दादाजी भी उसे मना करते हैं और कहते हैं कि कल्याणी के साथ मैं जाऊंगा, मैंने तुम्हें इस आइलैंड पे बुलाया था, तुम लोगों को यहां से बाहर निकालना मेरी जिम्मेदारी है। जिसके बाद दादाजी हैंक को मैप में नोटिलस तक जाने का रास्ता दिखाते हुए कहते हैं कि तुम दोनों वहां जाकर किनारे पे हमारा इंतजार करना, मैं और कल्याणी गाबाटो को लेकर वहां आते हैं। हैंक ऐसा ही करता है, वो तुरंत सेन को लेकर निकल पड़ता है।
वही दादाजी कल्याणी के साथ गोबाटो को ढूँढने निकल पड़ते हैं, जहाँ आगे जाकर उन्हें गाबाटो मिल जाता है, जो एक बड़े सोने के टुकड़े को उठाने की कोशिश कर रहा था। लेकिन कल्याणी अपने पिता को कहती है कि ये आप क्यों कर रहे हो, वापस चलिए, हमें जल्द से जल्द नोटेलस तक पहुँचना है। पर गोबाटो कहता है कि मुझे तुम्हारे लिए ये करना ही होगा, जिस पर कल्याणी कहती है कि मुझे दौलत शोहरत कुछ नहीं चाहिए, मेरी असली दौलत तो आप ही हो, अगर आप ही मेरे जिंदगी में नहीं होंगे तो मैं इस दौलत का क्या करूंगी। जिसके बाद गाबाटो को भी कल्याणी की बात समझ आती है और वो वापस चलने के लिए मान जाता है। वहीं दूसरी ओर हैंक और शॉन नोटेलस तक पहुंच जाते हैं, लेकिन रातों रात पानी के बढ़ने से नोटेलस पानी में डूब गई थी। शॉन कहता है कि अब हमारी मौत होनी निश्चित है, यहां से निकलना तो अब नामुमकिन है। जिस पर हैंक कहता है कि ठंडे दिमाग से सोचो तो हम यहां से निकल सकते हैं। तभी हैंक को एक आइडिया आता है। वो कहता है कि हमारे पास जिप लॉक बैग्स है जिसका यूज हम ऑक्सीजन टैंक की तरह करेंगे। जिसके बाद हैंक जुगाड़ लगाकर उन बैग्स को तैयार करता है ताकि पानी के नीचे जाकर भी ये लोग सांस ले पाए। लेकिन हैंक बताता है कि हमें लगभग 100 फीट नीचे जाना है, हम इस बैग से सिर्फ दो बार लंबी सांस ले सकेंगे, हमें इतने समय में ही नीचे जाकर कुछ करना होगा। जिसके लिए शॉन भी मान जाता है और ये दोनों पानी में कूद जाते हैं, जहां नीचे जाकर उन्हें वो नोटेलस सबमरीन दिख जाती है। लेकिन उसके अंदर जाने का दरवाजा पूरी तरह से जाम हो गया था, जिसे ये दोनों खोलने की कोशिश करते हैं, लेकिन इनसे वो खुल ही नहीं रहा था। वहीं दूसरी तरफ हम उन तीनों को देखते हैं जो रास्ता भटक चुके थे, क्योंकि दादाजी का कंपास बिगड़ गया था जिससे उन्हें दिशा समझ नहीं आ रही थी। तभी दादाजी कहते हैं कि मकड़ियां हमेशा दक्षिण की ओर अपना घोंसला बनाती है और हमें उत्तर की ओर जाना है। अगर हमें मकड़ी का घोंसला दिखे तो हम दिशा का पता लगा सकते हैं। तभी खुशकिस्मती से कल्याणी को मकड़ी का घोंसला मिल जाता है, जिसे देखते ही ये लोग तुरंत उलटी दिशा में जाने लगते हैं। वही हम हैंक और सेन को देखते हैं जो अभी भी उस दरवाजे को खोलने की कोशिश में थे। वो दोनों अपनी आखिरी ऑक्सीजन भी ले लेते हैं और जोर लगाकर उस दरवाजे को खोलने लगते हैं, लेकिन तभी उनकी ओर बहुत बड़ी इलेक्ट्रिक इल फिश अटैक कर देती है, पर ये दोनों किसी तरह उसके वार से बच जाते हैं। वो इल फिश दोबारा इन पर हमला करती, उसके पहले ही हैंक और शॉन उस दरवाजे को खोल देते हैं और उस फिश के आने से पहले ही अंदर चले जाते हैं। पर सबमरीन के अंदर भी पानी भरा हुआ था और इनकी सांस भी अब फूल गई थी, लेकिन सेन वक्त पर एक बटन प्रेस करके सारा पानी सबमरीन से बाहर निकाल देता है और ये लोग बच जाते हैं। जिसके बाद ये लोग कंट्रोल रूम में जाकर सबमरीन को चालू करते हैं, पर यह सबमरीन चालू ही नहीं होती, इसलिए हैंक जाकर इंजन को चेक करने लगता है। तब उसे पता चलता है कि असल में प्रॉब्लम बैटरी में है, क्योंकि ये बैटरी 140 साल से पड़ी होने के कारण डेड पड़ चुकी थी।
हैक कहता है कि अगर हमें बैटरी को चालू करना है तो हमें इसे बिजली का झटका देना होगा, जिस पर शॉन कहता कि लेकिन इसके लिए हमें हजार वोल्ट का झटका लगेगा, वो हम कहाँ से लाएंगे। जिस पर हैंक सबमरीन के बाहर इलेक्ट्रिक इल फिश को देखते हुए हंसने लगता है, जिसे शॉन हैंक का प्लान समझ जाता है। जिसके बाद हैंक सबमरीन के अंदर रखा हुआ ऑक्सीजन मास्क पहन लेता है और एक रॉड को तार से बांधकर उस तार को बैटरी से कनेक्ट करता है और फिर उस रॉड को लेकर सबमरीन के बाहर आता है। तभी वो इलेक्ट्रिक इलफिश हैंक को देखते ही उस पर अटैक कर देती है और हैंक यही चाहता था। उस फिश के पास आते ही हैंक पीछे होकर उसके मुंह में रॉड डाल देता है, जिससे बैटरी को बिजली का जोरदार झटका लगता है और बैटरी के चालू होते ही सबमरीन भी चालू हो जाती है। वहीं दूसरी ओर अब वो ज्वालामुखी का पहाड़ फट जाता है और समुंदर तेजी से इस आइलैंड को डुबाने लगता है। वो तीनों लोग भागते हुए किनारे तक पहुंचते हैं, लेकिन उन्हें हैंक और शॉन कहीं भी नहीं दिखते, न उन्हें वो सबमरीन दिखाई देती है। तभी उन तीनों के नीचे की चट्टान टूटकर पानी में बहने लगती है और एक वक्त ऐसा आता है कि ये तीनों लोग पानी में गिर जाते हैं। उन्हें पता था कि उनकी मौत अब निश्चित है, लेकिन तभी हैंक और सेन सही वक्त पर सबमरीन लेकर आते हैं और इन तीनों की जान बचाते हैं। लेकिन अभी भी मुसीबत गई नहीं थी। पानी के बहाव में इनकी सबमरीन के आगे कई सारी चट्टानें आ गई थी, जिस वजह से ये लोग आगे नहीं बढ़ पा रहे थे। लेकिन हैंक दिमाग चलाता है और सबमरीन के अंदर रखी मिसाइल को चट्टानों पर लॉन्च करके उन्हें ब्लास्ट करता है, जिसके बाद ये लोग सही सलामत वहां से बच निकलते हैं। इसलिए सभी लोग खुश होकर एक दूसरे को गले लगाते हैं। फिर ये सीन यहीं पर खत्म होता है और हम छह महीने बाद का सीन देखते हैं, जहां कल्याणी शॉन से मिलने अमेरिका उसके घर आई थी, क्योंकि शॉन का आज बर्थडे था। वही हम गाबाटो को देखते हैं, जो अभी बहुत बड़ा आदमी बन चुका है। वो नोटेलस में लोगों को घुमाकर अच्छा खासा पैसा कमा रहा था। वही शॉन और हैंक कल्याणी को देखकर बहुत खुश होते हैं, क्योंकि अभी कल्याणी भी उसके साथ कॉलेज में पढ़ने वाली थी। तभी वहां दादाजी भी आकर शॉन को सरप्राइज देते हैं, जिन्हें देखकर शॉन को बहुत अच्छा लगता है। फिर दादाजी शॉन को जूल वन की लिखी एक दूसरी किताब देते हैं, जिसका नाम था from the earth to the moon. उसे देते हुए दादाजी कहते हैं कि क्या और एक सफर के लिए तैयार हो। इसके लिए सैन के साथ हैंक भी मान जाता है और इसी सीन के साथ ये movie यहीं पर खत्म होती है और movie के एंडिंग से हमें पता चलता है कि इसका और एक पार्ट आ सकता है। अगर आपको ये movie पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और comment में वीडियो कैसा लगा वो भी बता देना। हम मिलते हैं इसी तरह और एक इंटरेस्टिंग movie के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।